नमस्कार नागपूर हल्चल में आप सभी का स्वागत हैं तो आईए नजर डालते हैं नागपूर के विविद्ध हल्चल पर देश के आर्थिक गतिवीदियों में अपना लगातार सकारात्मक योगदान निभाते हुए दक्षिन पुर्व मध्या रेलवे ने वर्तमान वित्तिय वर्ष दो हजार इकीस से बाइस में अभी तक 100 मिलियन टन की माल धुलाई सफलता पुर्वक की है वर्तमान वित्तिय वर्ष दो हजार इकीस बाइस में 100 मिलियन टन माल की डुलाई करने का यह किर्तिमान दक्षिन पुर्व मध्या रेलवे ने सिर्फ 188 दिनों में हासिल किया जो कि पिछले वित्तिय वर्ष दो हजार बीस एकीस की तूलना में 34 दीन पहले और 2019 बीस की लेखनिये है कि पूरे देश के ताप घरों, कारखानों, उद्योगों को कोईला, लोह, अयस्क, सिमेंट, उर्वरक, मैंगनीज, आदी सामगरी पहुचाने में दक्षिन पूर्व मध्या रेलवे की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही है कोरोना महामारी के दोरान भी दक्षिन पूर्व मध्या रेलवे द्वारा माल लदान के क्षेतर में बहतरीन प्रदर्शन रहा आने वाले दिनों में जब देश में और योगिक गतिवीदियों में तेजी आएगी इसके मद्य नजर यह उपलब्धी एक आशानुरूप माल लदान की राह की और स्पष्ट रूप से संकेत करती है पैशाली नगर स्थेत सिंदुभवन जुलेलाल मंदिर में धार्मिक स्थल खुलने के उपलक्ष में आश्विन माह का चंद्रदर्शन पर्व हर्शुला से मनाया गया सर्वप्रथम इश्ट देव भगवान जुलेलाल की बहराना पूजा व भजनों का गुनगान पंडित दयाल शर्मा व सुनेल महाराज द्वारा संपन्न हुआ सभी सदस्यों ने भगवान जुलेलाल जी की महा आरती कर सभी के घरों में सुक्षांती की प्राथना की इस अउसर पर सर्वश्री सोनू मंगानी, रवी मंगानी, देविदास आलवानी, अर्जुन कल्यानी, मोहन कल्यानी, गुर्मुकदास अमर्नानी, राजुचंदानी, खुशाल वास्वानी, ठाकुर वर्यानी, इमान दास कल्यानी, गोपाल जानियानी, महेश पूर्सवान आधी उपस्तित थे। आधी उपस्तित थे। आधी उपस्तित थे। डॉक्टर महेश तिवारी, विनोध गुपता, नितिन वर्मा, रीटा महतो, राजेश जिंदल, रविंद्र खुराना, लच्मन राम रख्यानी मुख्यरूप से उपस्तित थे। सू प्रसिद्ध, अभिनेता, दिगदर्शक, निर्माता, एवं गायक, सचीन पिलगावकर, आज नाकपुर पहुचेंगे और ओस्कर सांस्कृतिक संगित कलाकार अकैडमी और चेतन सेवांकुर औरकेस्ट्रा ग्रूप द्वारा आयोजित अक्यों के जरोखे कारेक्रम में उपस्तित होंगे। कोरोना महामारी ने पिछले धाई साल से नाकपुर की सांस्कृतिक दुनिया को ठंडा कर दिया था। सचीन पिलगावकर के आने से उनका काया कल्प हो जाएगा। शाम चार बजे कवी सुरेश भट हॉल में आयोजित होने वाले इस कारेक्रम के माध्यम से वे शहर के लोगों से समवात करेंगे। अधाई देते हुए कहा कि इस पत पर नियुक्त होने वाले आप विधर्ब के पहले पत्रकार है जो समस्त नाकपुर के लिए गर्व की बाद है। आशा है कि आप सूचना का अधिकार के तहट आम जनता के अधिकारों की रक्षा के लिए हमेशा ततपर रहेंगे तथा उनके समस्याओ का निराकरन करेंगे। राहुल पांडे ने आश्वासन दिया कि वे इस पत के साथ उचित न्याई करने का हर संभव प्रयास करेंगे। प्रतीक बहुगुना अनीज भाई की प्रमुक उपस्तिती रही। तथा महिला विभाक की और से सभी तयारिया कलपना भाग्यश्री हीना शंभर कर आधी महिलाओ ने की। केंद्रिय सडक परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गटकरी ने कहा कि देश के विकास में परिवहन क्षेतर की एक एहम भूमिका है। विल्वे के बाद देश में सडकों का सबसे बड़ा नेटवर्क है। आज 70 प्रतिशत यात्री और 90 प्रतिशत माल ढुलाई सडकों के माध्यम से होती है। इसलिए प्रदूशन मुक्त परिवहन के लिए इथनौल, CNG, LNG और Electricity भविष्य का इंदन है। विफिक्की के सम्मेलन में Future Fuel for Transport पर एक आभासिक कारिक्रम में दर्शकों के साथ सब्वात कर रहे थे। आगे बोलते हुए उन्होंने कहा कि सरकार की फायती सार्वजनिक परिवहन प्रणाली पर अधिक ध्यान दे रही है। अज 70% इंधन भारतिय परिवहन क्षेतर में जाता है। नतीजतन 8,00,00 करोड रुपए के कच्चे तेल का आयात करना पड़ता है। पेट्रोल डीजल का 98 फीसदी हिस्सा सड़क परिवहन पर खर्च होता है। इससे 18% कार्बन डाय ओकसाइड का निर्मान होता है। परियावरन में परदूशन के लिए डीजल प्रमूख योगदान करताओं में से एक है। इसलिए परिवहन क्षेतर को कार्बन डाय ओकसाइड उटसरजन से मुक्त होने की सक्त सरूरत है। सरकार ने परिवहन के लिए प्रदूशन मुक्त इंधन रखने की निती बनाई हैं, जिसके तहट हरीत, प्रदूशन मुक्ती, स्वदेशी और जैव इंधन को बढ़ावा दिया गया है। ब्राजिल में इथनॉल से चलने वाले वाहन पिछले 60 साल से चल रहे हैं, पेट्रोल में 27 प्रतिशद इथनॉल होता है, अनाज से इथनॉल उत्पादन से किसानों के लिए भी आयका एक्स्त्रोत उपलब्द हो सकता है। चंदन बाबा जी आदी ठाना 6 के सानिध्य में हर दिन अलग-अलग विशयों पर प्रोग्राम किया गया। शासन श्री साधवी चंदन बाला जी ने अपने उद्बोधन में फरमाया, अनुवरत जीवन को दिशा निर्देश कर सकता है। चोटे-चोटे सरल वरत जो इनसान को इनसान बने रहने में सहायक होते हैं, नैतिक्ता से शुन्य जीवन विर्थ है। संकल्प के साथ साथ प्रयोग अत्यन्त आवश्यक है, प्रेक्षा ध्यान वैज्यानिक और प्रयोगात्मक पद्धती हैं, जिसे सभी को अपनाना चाहिए, हिंसा, भै, क्रोध, ग्रुना, आदी सारी नकारात्मक्ता को ध्यान के द्वारा शांत किया जा सकता है, दूर किय साथवी वर्दमान श्री जी ने सू मधूर द्वनी से प्रोग्राम को संगीत में बनाया, अन्य साथवी वरुंद ने कभी कविता, कभी उद्वोधन द्वारा हमें जागरूप किया, अनुवरत समिती नाकपुर अध्यक्षिर राजिंदर पटवारी ने अपने वक्तव् पर हिंसा और अहिंसा पर वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें चार्मिंग युवती मंच प्रथम तथा सभाशताबदी एक्सप्रेस द्वितिय स्थान पर रहे, मार्वलस महिला मंडल, रॉकिंग टीपीएफ तथा डाइनामिक युवक परिशत क की भी सराहनिय प्रस्तूती रही। इस कारेक्रम के बारे में प्रोग्राम डिरेक्टर तुलसी सेतिया ने बताया कि कारेक्रम सिंधी रंगमंच वा सिंधी संगीत में उल्लेखनिय योगदान देने वाले नाकपुर के कलाकारों का समावेश रहेगा। सिंधुडी युथ विंग के सह संयोजक लक्षमन थावानी अध्यक्ष राकेश मोटवानी वा सचीव महेश चेलानी के अनुसार इस कारेक्रम का 15 वा एपिसोड कलाकारा लेखी का वा निर्देशक डॉक्टर मीरा जारानी द्वारा कलाके क्षेतर में दिये गई योगदा सिंधी पूना के अध्यक्ष पितांबर पीटर धलवानी दयानंद आर्यकन्या व विद्याले व जूनियर कॉलेज की प्रिंसिपल तेजिंदर एस फेनुगुपाल कलाकार डॉक्टर विजय मदनानी भारतिय सिंदू सभा सांस्कृतिक मंच के अध्यक्ष किशोर लालवान साधना सहकारी बैंक के संचालक आवत्राम चावला डॉक्टर विकी रगुवानी प्रमुग अतिती के रूप में उपस्तित रहकर इस ट्रॉक शो में अपने अनुभव साजा करेंगे भारतिय युवा सेना के 89 स्थापना दिवस पर नाकपूर स्थेत मेंटनेंस कमांड में शौर्यस मारक में एयर मार्शल शशिकर चौधरी, AVSM, VSM, ADC, AOC, NC मेंटनेंस कमांड द्वारा वायू सेना में अपना सर्वोच बलिदान देने वाले वायू योद्धाओ के सम्मान म पुषपांजली अर्पित की गई। इस अवसर पर AOC, NC द्वारा मुख्याले रख रखाओ कमांड में तैनात नागरिकों सहित सभी वायू योद्धाओ और कर्मियों को इमांदारी, सत्यनिष्ठा और भक्ती के साथ राश्ट्र की सेवा करने के लिए शपत दिलाई उन्होंने सभी कर्मियों से अच्छा काम करते रहने और हर समय संचालन की तैयारी सुनिष्चित करने का आगरह किया। उन्होंने मुख्याले मेंटेनन्स कमांड के योग्य वायू सैनिकों और नागरिकों को उनकी मेधावी सेवाओ के लिए प्रशंसा भी प्रदान की। उन्होंने दोहराया कि सभी कर्मियों द्वारा किये गए सामुहिक प्रयास यह सुनिष्चित करेंगे कि हम आकाश को गवरों से स्पर्श करें। उन्होंने कर्मियों से सभी प्लैटफॉर्मों और प्रणालियों की 100% सेवा क्षमता सुनिष्चित करने पर ध्यान केंद्र करने का अवाहन किया आखों की चांग शिवीर में 130 लोगों में मोतिया बिंद पाया गया जिनने मोतिया बिंद की तकलीफ काफी साल से है और उन्हें कोई सुविधा न मिलने से तरस्त थे स्वयम सेवी संस्था ग्रीन एंड क्लीन फांडेशन द्वारा ऐसे 60 पेशन्ट को न पारशत किशोर वानखेडे, पूजा भोयर, भुपेंदर कौर, भसीन और ग्रीन एंड क्लीन फांडेशन के फांडर संदीप मानकर की मौजूद की रही इस मानविय उपक्रम में दिनेश करम चंदानी, इंद्रजीत सिंह, भोजवानी, अर्पिज जयस, कमन कानोजे, राजेश मनोहरलाल सावडिया, अनुराग विसेन, भोला थोरी, अभिशेक धरनीधर, मोनिका मोटवानी, मंकश्त्रिवेदी, सरिता राजुरकर, राहुल ग अनिकेत तकर खेडे, भरत शाहु, कोपाल पेटकर, कौशिक, सुरेश गंदेवर, विक्रम रड़ी, अमन कनोजिया, सचीन उईके, लक्ष्मिकांत पडोले, रुपेश भोयर, राहुल ठाकुर, निरज कनोजिया, कपील मोहर्ण, शिवकुमार शाहु, श्रेष्ट चौरस पंकस्त्रिवेदी, राहुल गवई, अनुराग निवारे, राबजियोज सिंग भसीन, जैश बेडेकर, मंगेश मिश्राम, संकेत तैवाडे, करून जैत्वार, गोविंद वैराले, किरन इंगोले, शिवम कानोजे, सचीन उईके, भरत, मनोज करवतकर, उमेश हिडाउ, आधी का योगदान रहा, ग्रीन एंट लीन फाउंडेशन के नेक कारियों के सराहना सभी तरफ हो रही है। प्रतियोगिता की शुरुवात, डॉक्टर बाबा साहिब आमेटकर स्पोर्ट्स कॉम्पलेक्स अहुजा नगर से होगी। कोरोना काल में कही लोगों ने रोग प्रतिरोधक, शमता बढ़ाने और शरीर से ऑक्सिजन के स्तर को बढ़ाने के लिए योगा अभ्यास किया जाएगा। नागरिकों में योग मंत्र वितरित किया जाएगा। डॉक्टर राउत के जन्मदिन पर निशुलक स्वास्ते शिवीर और महिला कैंसर जान शिवीर भी आयोजित किये जा रहे है। शिवीर में उच्च रक्तचाप, मधु मेह, नेत्र रोग, स्त्री रोग, हड़ी रोग, बाल रोग, मधु मेह, दंत रोग, सरजरी जैसे रोगों पर मुफ्त परामर्श और उप्चार प्रदान किया जाएगा। शिवीर, श्रावस्ति, समाजबंदिर रिपब्लिकन नगर, गुरुनानक हॉल, अशोक नगर, प्रतिबा हॉल, गुरुकृपा मंगल कार्याले, टीपु सुल्टान चौक में आयोजित किया जायका। इसी तरह कैंसर जांट शिवीर आवले बाबु चौक में आयोजित किया जा रहा है। साथ ही कई स्थानों पर रक्तदान शिवीर भी आयोजित किया जा रहा है। बड़ी संख्या में कॉंग्रेस कार्यकरता एवं पदादिकारी गण इन शिवीरों की सफलता के लिए प्रयासरत है। नाकपुर के फैशन एवं नवीनितम कलेक्शन के चहीतों के लिए ताना बाना एक्जिबीशन फिर से एक बार शुक्रवार को परंपरा हॉल वर्दमान नगर में टियारा एक्जिबीशन के माध्यम से प्रस्तुत हुआ एवं आज भी प्रस्तुत होने जा रहा है। आयोजी का शोभा ललित लोया के अनुसार एक्जिबीशन में आगामी फेस्टिवल को ध्यान में रखते हुए कॉलकाता दिल्ली मुंबई के प्रसिद्ध डिजाइनर अपने विभिन्न कलेक्शन के माध्यम से औरेंज सिटी में प्रस्तुत होने जा रहे हैं। साथी साथ संपुर्न भारत से करीब 50 डिजाइनर अपने नवीन्तम डिजाइनर कलेक्शन के साथ जिसमें प्रमुकता से नवीन्तम होम डेकोर प्रोड़क्स, साडीज, कूर्तीज, गाउन, ट्यूनिक्स, इंपोर्टेट गिफ्ट आइटम्स, एसेसरीज, पर्सेस, डिज टॉप बैग, वंडर शेफ, स्टीम प्रेस, बेटशिट, राजस्थानी चुन्नी घागरा, लहेरिया, गोटा पत्ती कलेक्शन, बनारसी दुपट्टा साडी, गोवर्धन मिल्क प्रोडक्ट, गुजराती चानिया चोली, क्लोट मटेरियल, तोरन एवं डेकोरेशन एग्जिबीशन शनिवार सुबह ग्यारा से रात्री आट बजे तक शुरू रहेगी, आयोजकों ने सभी से सहपरिवार इसका लाब लेने का अनुरोध किया है अंतराष्ट्रिय वितराग अध्यात्मिक भक्तामवर एवं विजाक्षर उपचार केंद्र के अनवरत पात्सो दिन जूम के माध्यम से सफल हीलिंग एवं गोल्डन बुक ओफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में नाम दर्ज होने के बाद सभी सेंटर हेट्स, कोडिनेट, हीलर्स एवं साधको का प्रथम एतिहासिक सम्मेलन तिर्थराज समेच शिखर जी की पावन धरापर सिधायतन के वातानुकुलित परिसर में संपन्न हुआ जिसकी अध्यक्षता डॉक्टर मेहर मास्टर मुस, वाइस चांसलर जोरस्तियन ओपन युनिवर्सिटी मुम्मई ने की, जिसमें उन्होंने कलर थेरपी एवं सूर्य उर्जा ध्यान के माध्यम से सभी को मंत्र मुक्द कर दिया डॉक्टर मंजू संदीब जैन भक्तामबर ग्लोबल मदर की गरिमा में उपस्तिती रही, कारेकरम की होस्ट आई वी एस एच सी की सीम डब डॉक्टर अर्चना विने जैन एवं भक्तामबर ग्लोबल गुरू, मेडिटेशन और बिजाक्षर क्वीन ने सर्व प्रतम सभी ट्रस्टी, सेंटर हेड, कॉर्डिनेटर, हीलर्स एवं आगंतुकों को उनके 500 दिन की अनवरत, निशुलक एवं निस्वार्त सेवा के लिए प्रशस्ति पत्र, स्मृती चिन्न एवं गुच्छ देकर स्वागत किया और आभार व्यक्त किया डाइरेक्टर विने जैन ने कारेकरम की रूप रेखा, आगामी योजनाओ, टेजी से प्रचार प्रसार के बारे में पूर्ण प्रकाश डाला, ललिता सेथी, ट्रस्टी सिद्धायतन परिवार ने सिद्धायतन के इतिहास एवं आगामी योजनाओ से अवगत कराया, गिट्टी खदान पुलीस ने धर दबोचा, आरोपी का नाम सिंधी कॉलनी खामला निवासी 23 वर्षिय विजे प्रलहात हिबराले है, वह दरसल नरखेड से है और नागपुर में किराय के मकान में रहता था और चोरिया करता था, प्राप्त जानकारी के अनुसार गिट्ट गिट्टी खदान थाने में तनात राकेश बेटवार को मुखबीर से सूचना मिली कि एक युवक वेटर्नरी चौक के आसपास दो पहिया वाहन से घूम रहा है, शक हुआ कि यह बाइक चोरी की हो सकती है, जानकारी मिलते ही पुलीस ने जाल बिच्छाई, इसी दोरान बंदित वाहन नंबर के साथ एक युवक पुटाला तालाब की और जाते देखा गया, उसे रोक कर पूछताच करने पर उसने अपना नाम विजय बताया, बाइक के बारे में पूछने पर वह संतोश जवाब नहीं दे सका, जान्च में पता चला कि वह चोरी का है, की कुल कीमत करीब एक लाक रुपे बताई गई, पुलीस ने मामला दर्ज कर विजय को गिरफतार कर लिया है, बेलतरोडी थाना अंतरगर जैनती नगरी दो निवासी 31 वर्षियर रुतू पंकज खड से द्वारा, साथवे माले से कूद कर आत्महत्या के मामले में, पुली सास मायावती नाना जी खड से, पैसट, नंदोई सिधार्थ विश्वनात गंभीर, त्रेपपन और ननद मंगला सिधार्थ गंभीर, चवालिस बताई गए है, ग्यात हो की रुतू अपने पती के साथ जैनती नगर दो की डी विंग में रहती थी, प्राक्त जानकारी के अ सामले में पुलीस को पता चला कि रुतू संतान चाहती थी, लेकिन पंकज और उसके ससुराल वाले चाहते थे कि वह नौकरी करे और पैसे कमाए, नौकरी ढूडने के लिए रुतू हैदराबाद भी गई थी, लेकिन उसको नौकरी नहीं मिली, हालाकि दोनों का प्रेम वि कोत्वाली पुलिस थाना अंतरगर जंडा चौक निवासी फर्यादी के घर के खुले दर्वाजे से घर में प्रवेश कर अग्याद चोर ने घर में रखे करीब धाई लाग रुपयों के सोने के आभूशन पर हाथ साफ कर दिया, पुलिस से मिली जानकारी के अरुसार, कोत कोत्वाली परिसर के फ्लैट नंबर 103 विश्नु वैभव अपार्टमेंट जंडा चौक निवासी फर्यादी सुदर्शन सदाशिव ने अपने घर में स्थीत लकडी की अलमारी में सोने के आभूशन रखे हुए थे, अग्यात आरोपी घर के खुले दर्वाजे से घर में दाखिल हुआ और अलमारी में रखे सोने के आभूशनों को चुरा कर ले गया। फर्यादी ने इसकी शिकायत पुलीस से की। पुलीस ने अग्यात आरोपी के खिलाव भारतिय दंड विधान की धारा 380 के तहत मामला दर्च किया है। पुल के काम में तेजी लाने के उपाय और भूमी अधिग्रहन में आने वाली कटिनाईयों पर विस्तरुत चर्चा हुई। इस अवसर पर स्थानिय पारशदों ने भी अपने विचार व्यक्त किये। का काम समय पर पूरा नहीं कर पाए। इस पूल का 70 फिसदी काम पूरा हो चुका है। और 36 फिसदी काम पारड़ी के पुराने पूल रेलवे अंडर पास को चोड़ा करने और एजबी टाउन चौक पर कुछ कारिय बचा हुआ है। लेकिन अब इस ब्रीज का काम जोरो पर ह और राद 11 बजे तक लगातार इस ब्रीज का काम चल रहा है। इसकी डेडलाइन जून 2022 है लेकिन उससे पहले जनवरी 2022 तक हम पूल को यातायात के लिए खोलने के लिए तयार कर देंगे। इस साल 14 एवं 15 अक्टूबर को धमचक्र प्रवर्तन दिवस सादगी से मनाया जाएगा और कोई सार्वजनिक आयोजन नहीं होंगे। अतह सार्वजनिक आयोजन के बजाए दिक्षा भूमी में पुस्तक मेले का आयोजन होना चाहिए। इस आशय के विचार बुद्धिस् मंदल के सदस्यों ने व्यक्त किये। बाबा साहिब आमेटकर की विचारधारा, बौध अध्ययन और पाली भाषा में लिखे गए तथ्य एवं किताब आज के जमाने में भी प्रासंगिक है और इसके माध्यम से मिलने वाले ज्यान से समाज का उत्थान होगा। यह पदाधिकारियों का मानना है। जला अधिकारी एवं अन्य प्रशासनिक अधिकारियों को ग्यापन सौपा। तो राकपुर हल्चल में आज के लिए इतना ही। आप से कल फिर मुलाकात होगी। तब तक देखते रहिए वी के वी न्यूस तमस्कार। झाल न्यूस तमस्कार। झाल झाल झाल